राम राम एवरीबॉडी, स्वागत है सभी का Vedanta Academy Indore और अंकुरण इंस्टीट्यूट के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। हम लोग डिस्कस कर रहे हैं maths के क्वेश्चंस जो स्पेशली टीईटी एग्जाम्स के लिए हैं और उसमें 14 लेक्चर्स हम डिस्कस कर चुके हैं। आज 15वां लेक्चर है, स्टार्ट करते हैं हम lecture. First question, two m minus one by two m is equal to two. ये रिसेंट में क्वेश्चंस देखे जा रहे हैं, पिछले चार छः साल से एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं अलजेब्रा से। तो इस क्वेश्चन में हमने क्वेश्चन देखा और वहाँ पर स्क्वायर का क्वेश्चन है, लेकिन स्क्वायर के साथ में हमने यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दिया। यहाँ पर टू एम है और हम स्क्वायर करेंगे, वर्ग करेंगे तो यहाँ पर फोर एम स्क्वायर होना था, लेकिन यहाँ पर कुछ भी नहीं है और यहाँ पर सिक्सटीन है और सिक्सटीन किसका स्क्वायर है, फोर का, और यहाँ एम स्क्वायर मतलब ये कहानी कहाँ से स्टार्ट हुई है, फोर एम से, और ये एम से, ये m का स्क्वायर है। तो हमें भी यहाँ पर कुछ कैसा बनाना पड़ेगा, m plus one by, sorry m minus है तो माइनस के साथ ही चलेंगे, m minus one by four m, four m ऐसा कुछ हमें बनाना पड़ेगा। ऐसा बनाने के लिए यहाँ से हमें टू उड़ाना है, टू उड़ाना है तो हम क्या करेंगे, टू से डिवाइड कर देंगे, टू से डिवाइड कर देंगे तो ये कहाँ पर पहुँच जाएगा, ये पहुँच जाएगा टू एम, टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा m minus one by four m is equal to, यहाँ टू से डिवाइड होगा, बचेगा वन। स्टार्ट करते हैं हम, अब स्क्वायर करते हैं इसका m minus one by four का, फोर एम का स्क्वायर इज इक्वल टू क्या होगा, वन का स्क्वायर वन होगा, ये होगा a square plus b square plus sorry minus two a और बी की जगह one by four m is equal to one. M से एम कैंसिल, ये कैंसिल आउट होगा, ये बचेगा टू, ये माइनस का हाफ, आधा, आधा यहाँ जाके जुड़ेगा, डेढ़ हो जाएगा, और यही अपन को चाहिए, ये इस तरफ डेढ़ आ जाएगा, ये एक और आधा डेढ़, ये आंसर बनेगा। अब थोड़ा सा एक कमेंट आया था साइंस फिजिक्स को लेकर, फिजिक्स हम किस तरह के से तैयार करें, किस तरह के क्वेश्चंस हमसे पूछे जाएंगे। आपको करना है तैयार। फिजिक्स में आपको सलाह दी जाती है कि आप तैयार करें जो रिलेशंस होते हैं, जैसे फोर्स का रिलेशन, बल का रिलेशन है, दाब का रिलेशन है, और जितने फार्मूले हैं उन फार्मूले को बहुत अच्छी तरह से याद रखना और उनमें ऊपर नीचे का रिलेशन याद रखना, कौन समानुपाती है कौन व्युत्क्रमानुपाती है, ये रिलेशन याद रखना। दूसरा, उन पर जो न्यूमेरिकल क्वेश्चंस बन सकते हैं, न्यूमेरिकल बिल्कुल सीधे सीधे क्वेश्चंस उन पर जो बन सकते हैं वो ध्यान रखना है। एक दो या तीन क्वेश्चन जो बहुत ही ऊटपटांग वो पूछ लेता है उस पर अपन को नहीं जाना है, उसकी टेंशन अपन को नहीं लेनी है, लेकिन इतने से हमारा फिजिक्स तैयार हो जाएगा। दूसरा और बहुत इंपॉर्टेंट बात कि आपको जितने एग्जाम्पल्स बुक में, खासतौर से एनसीईआरटी में जो एग्जाम्पल्स दिए गए हैं, वो एग्जाम्पल ज़रूर आपको बहुत अच्छे से याद होना चाहिए, वो कंडीशन बहुत अच्छे से याद होना चाहिए जो क्रियाकलाप के थ्रू बुक में दी रहती है या एग्जाम्पल के तौर पर बुक में दी होती है, वो याद होना चाहिए। अब क्वेश्चन सीधे-सीधे बहुत सारे एनसीईआरटी से दिखते हैं, इसलिए हम सीधे उसका सहारा लेने का आपसे बोल रहे हैं। तो इस तरह से फिजिक्स को कवर किया जा सकता है। तो वो जहाँ जो कमेंट आया था उसका सॉल्यूशन हम स्टार्टिंग में देने का कमिट किए थे कि हम, आ, वीडियो के स्टार्टिंग में दे देंगे, तो एक क्वेश्चन के बाद याद आ गया हमें तो हमने बता दिया। चलिए अब चलते हैं अपन अपने सेकंड क्वेश्चन पर। सेकंड क्वेश्चन है हमारा to the power to the power to the power two, फिर two square to the power to the power two square, फिर two to the power two to the power two की होल पावर टू। इस तरह के क्वेश्चंस को हमने सॉल्व करना सिखाया था। ऐसा एक क्वेश्चन और लिया था और ऐसे क्वेश्चन सामान्यतः गलत हो जाते हैं और आपको गलती नहीं करनी है क्योंकि आप हमसे जुड़े हो। इन्हें अपन स्टार्ट करेंगे ऊपर से सॉल्व करना। ऊपर से जब हम सॉल्व करने जाएंगे तो यहाँ हमने देखा ये टू ऑप्शन में देखा, पहला जो एक्सप्रेशन है टू के फॉर्म में है, टू के फॉर्म में, फोर के फॉर्म में और सिक्सटीन के फॉर्म में है। अब हम चलते हैं इसे सिंपल करते हैं। टू the power to, ऊपर से हम नीचे की तरफ आएंगे, to the power two, to the power two का मतलब होगा ये हो जाएगा फोर, ये फोर हो जाएगा to the power four, four का मतलब होगा sixteen, to the power four, दो का गुना चार बार, दो चार आठ सोलह, सिक्सटीन। तो टू the power sixteen बना, टू the power sixteen यहाँ भी है, टू the power sixteen यहाँ भी है, टू the power sixteen. अब यहाँ फोर के फॉर्म में है, फोर के फॉर्म में है तो अपन इस सिक्सटीन को कैसे ब्रेक कर सकते हैं, to the power two into eight, ये यहाँ आ जाएगा तो four to the power eight, मतलब ऑप्शन नंबर बी हमारा पूरी तरह से गलत है पहले स्टेप को ही लेकर। अपन बेस क्या लेकर आ गए फोर, इसे अपन क्या लिख सकते हैं फोर लिख सकते हैं, फोर लिख दिया, power eight as it is बच जाएगी। अब सिक्सटीन की तरफ लेकर चलते हैं, टू the power sixteen को हम टू the power sixteen है, इसे बेस सिक्सटीन पर ले जाना है। बेस सिक्सटीन कैसे आता है, दो चार आठ सोलह, कितनी पावर, चार पावर। तो सिक्सटीन को हमें ब्रेक करना है फोर में, तो फोर इंटू फोर इसे यूज करेंगे, ये हो जाएगा सिक्सटीन टू the power four. इससे बनेगा हमारा answer sixteen to the power four, sixteen to the power two, और ये हो गया हमारा फोर्थ ऑप्शन भी गलत। सेकंड और फोर्थ हट गए, सेकंड और फोर्थ हटते हैं। अब हम चलें नेक्स्ट स्टेप को। नेक्स्ट स्टेप को देखें हम, ये क्या होगा, ब्रैकेट के अंदर, ब्रैकेट पहले सॉल्व किया जाता है, ब्रैकेट के अंदर क्या है टू स्क्वायर है। अगर ये ओपन है तो सीधे ऊपर से नीचे की तरफ आते हैं, जैसे यहाँ ऊपर से नीचे की तरफ आएंगे, अंदर भी ऊपर से नीचे की तरफ आएंगे। ये टू स्क्वायर क्या होगा फोर, टू स्क्वायर होगा फोर और four to the power four.
Four to the power four ये दिख रहा है। क्या इसको इस तरह से लिखा जा सकता है? अब हम देखते हैं बेस टू बनाना है हमें। बेस टू बनाना है तो फोर को क्या लिख सकते हैं? टू स्क्वायर इंटू फोर, ये क्या हो जाएगा? टू the power eight, मतलब ये दोनों अभी भी सही हैं। अब चलते हैं हम लास्ट स्टेप की तरफ। लास्ट स्टेप में हम जाएंगे तो लास्ट स्टेप में फिर से हमारा वही काम है, ब्रैकेट के अंदर पहले सॉल्व करेंगे उसके बाद उसे सॉल्व करेंगे। तो ये देखो इसमें क्या किया, बस ये ध्यान रखना, ब्रैकेट के बाहर वाला जो भी पावर आया, जो भी था, ये कितना था? फोर। फोर इसके साथ किस में आएगा? इनटू में आएगा, गुणा में आएगा। आप इसे किस तरह से भी लिख सकते, लिख सकते थे, इसे लिख सकते थे, ऊपर पावर सॉल्व करोगे फोर हो जाएगा टू the power to, और जो ऊपर सॉल्व किया था four to the power eight, इस तरह से लिखा जा सकता था। फोर टू the power four या टू the power eight किसी भी तरह से सॉल्व कर सकते थे, वो हमने देख लिया है। अब चलते हैं हम इसकी तरफ। इसे हम क्या करेंगे, अंदर ऊपर से सॉल्व करेंगे to the power four, to the power four, और ब्रैकेट के बाहर क्या है ये, ये कितना होगा to the power eight, to the power eight कहीं भी नहीं लिखा है। फिर अपन इसको दूसरा कैसे सॉल्व करते, to the power four, to the power four का मतलब कितना होता है sixteen, sixteen to the power two, sixteen to the power two पहले ही ऑप्शन में दे रहा है। अब तो तय है क्योंकि इसके अलावा कुछ भी नहीं है जो दोनों में डिफरेंस बनाएगा, तो आंसर आ जाएगा अपना ऑप्शन नंबर बी। अब अपन इसको बेस एट में ब्रेक करने की कोशिश करते। बेस एट कैसे बनता, दो चार आठ, पावर कितनी लगानी है दो की, तीन, तब जाके एट बनता। और यहाँ कितना सॉल्व करके आ रहा है, टू the power eight आ रहा है, टू the power eight आ रहा है। अब दो गुणा चार में से तीन कैसे निकालोगे, कैसे भी नहीं निकाल सकते, प्लस में ही निकालोगे उसका कोई मीनिंग नहीं होगा, इंटू में लिखने में आएगा, तो हम इसे इस फॉर्म में कन्वर्ट नहीं कर सकते। आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बोल रहा है दो सतत विषम संख्याओं का गुणनफल 6723 है तो छोटी संख्या का वर्गमूल है। अब ये ऐसे छोटे-छोटे क्वेश्चन हैं जो बहुत प्रॉब्लम देते हैं। दो क्रमागत विषम संख्याएं, पहली चीज तो ये है विषम संख्याएं क्या सोचोगे आप, आप अपने मन से सोचो, तीन तीन के बाद क्या लोगे, पाँच, ग्यारह, ग्यारह के बाद तेरह, इक्कीस, इक्कीस के बाद तेईस, सत्ताईस के बाद उनतीस, दो बढ़ाकर ले रहे हो तो आप क्या लोगे, n into N plus two, इस तरह से आप लोगे विषम संख्या। और ये सिक्स सेवन टू थ्री, और गणित सिखाता है तर्क करना, तर्क के आधार पर चीज़ों को स्थापित करना, और यहाँ हम वही करेंगे तर्क के आधार पर। देखो यहाँ पर हम वाली की जा सकती है, हम सॉल्व करने के लिए चले जाएं तमाम एग्जाम्पल लेकर, हम इसे सॉल्व करने जाते हैं। देखते हैं यहाँ यूनिट डिजिट क्या है हमारा, यूनिट डिजिट है थ्री। यूनिट डिजिट थ्री कब आता है, जब क्रमागत ऐसी क्रमागत विषम संख्याएं सोचो जिनके गुणा करने पर इकाई का अंक तीन आ जाए। हमारे हिसाब से क्या होगा, या तो एक गुणा तीन होगा, ऐसा कुछ भी हो, या सात गुणा नौ।
ऐसा कुछ भी हो, इसी में पॉसिबल है। तीन और पाँच, पाँच और सात में ये पॉसिबल नहीं है, ना नौ और ग्यारह में है, नौ और एक में भी नहीं। तो ये इस तरह का जोड़ा बनेगा। और कैसा है ये, होल स्क्वायर के आसपास ये कहानी जा रही है, होल स्क्वायर के आसपास जा रही है। फिर देखो, फिर देखना क्वेश्चन, तो छोटी संख्या का वर्गमूल है, मतलब यहां जो नंबर आ रहा है ना वो एक पूर्ण वर्ग संख्या आ रही है, और उस पूर्ण वर्ग संख्या का इकाई का अंक क्या हो सकता है, या तो एक हो सकता है या सात हो सकता है। अब ये सारी चीजों को मिला के अब अपन नंबर सोचने की कोशिश करते हैं। इकाई का अंक एक हो या सात हो, आप क्या सोचोगे, इकाई का अंक एक या सात? पूर्ण वर्ग संख्या, पूर्ण वर्ग संख्या में जाओगे, एक, एक तो हो ही नहीं सकता, चार, फिर नौ, सोलह, फिर पच्चीस, फिर छत्तीस, उनचास, अभी भी नहीं आया, क्योंकि यहाँ पूर्ण वर्ग जो इकाई का अंक है वो एक या सात होना है, अगला वाला अपन सोच नहीं सकते। छोटे वाले का वर्गमूल बोल रहा है तो छोटे वाले का वर्गमूल एक या सात में से आएगा, तो ये नहीं होगा। फिर छत्तीस के बाद उनचास, उनचास के बाद चौंसठ, चौंसठ के बाद इक्यासी, इक्यासी हो रहा है, मतलब वो नंबर क्या हो सकता है, इक्यासी हो सकता है और तिरासी हो सकता है। देखो और कोई ऑप्शन बन रहा है, फिर बन रहा है एक सौ इक्कीस, एक सौ इक्कीस और एक सौ तेईस, बहुत बड़ा नंबर हो जाएगा, उनका गुणा करके इक्यासी और तिरासी का ये फिर भी दिख सकता है, लेकिन एक सौ इक्कीस और एक सौ तेईस का तो बहुत ऊपर निकल जाएगा, सौ और सौ से ही दस हज़ार हो जाता है। तो यहाँ अपन को आंसर मिल गया इक्यासी और तिरासी, और इक्यासी का वर्गमूल क्या होगा, नौ। दूसरा, दूसरा तर्क, दूसरा तर्क ये है, ये अगर ये दोनों संख्याएं आसपास हैं, दोनों संख्याएं आसपास हैं, तो जैसे उदाहरण के तौर पर लिया हमने तिरसठ और पैंसठ, तो इनका जो वर्गमूल होगा ना वो चौंसठ के आसपास ही रहेगा, चौंसठ के आसपास जाएगा वर्गमूल इसका, वो वर्गमूल वाली क्लास में एग्जैक्ट बताएंगे। तो मोटा मोटा अंदाजा हमें इसका लग रहा है। अब यहाँ पर क्या है, इक्यासी और तिरासी है, इसका वर्गमूल भी कहाँ जाएगा, जो सड़सठ तेईस है, इसका वर्गमूल देखते हैं आसपास कहाँ जाएगा। इकाई का अंक तो हमें पता चल गया, एक और तीन होगा या सात और नौ होगा। अब देखो सड़सठ पच्चीस है तो अस्सी का कितना होता है, अस्सी का वर्ग चौंसठ सौ, मतलब अस्सी से जस्ट आगे हम जाएंगे तो हमें ये मिल जाएगा। तो अस्सी के आगे क्या मिलेगा, इक्यासी और तिरासी। इस हिसाब से हम इस क्वेश्चन को दो लॉजिक से सॉल्व कर सकते हैं।
और दोनों अच्छे लॉजिक हैं और परेशान होने की, क्योंकि ये एक अननोन है, इसे हम जाएंगे सॉल्व करने के लिए, द्विघात समीकरण बनेगा, उसकी कल्पना भी नहीं करना है, वो विकल्प है आपके पास, कल्पना नहीं करना है, फिर भी जाके अंडर रूट करना ही पड़ेगा, वर्गमूल करना पड़ेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। वह छोटी से छोटी संख्या जिसमें बत्तीस दो सौ पचहत्तर को गुणा करने पर प्राप्त गुणनफल एक पूर्ण घन बन जाए। फिर से ये लॉजिकल क्वेश्चन आएगा और हम इसको फिर से लॉजिक से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ये तैंतीस दो सौ पचहत्तर, इसमें किससे गुणा कर दें कि ये क्या बन जाए, पूर्ण घन बन जाए। अगर आप समझते हैं पूर्ण घन संख्या समझते हैं, पूर्ण घन संख्या पूर्ण वर्ग संख्या, अगर हम पूर्ण वर्ग और पूर्ण घन में बात करें शून्य की, जीरो की, जीरो अगर उसमें आता है ना, पूर्ण घन है तो तीन के जोड़े में आएगा, या तो तीन जीरो होंगे या छह जीरो होंगे, इस तरह से होगा, किसी का भी करके देख लेना। अगर पॉइंट भी होगा ना तो पॉइंट भी तीन के जोड़े में ही चलेगा, पॉइंट भी तीन के जोड़े में चलेगा। अब ये चीज़ अगर तुम्हें पता है, समझते हो इस बात को, तो अगर हम इसमें दो का गुणा करेंगे पचहत्तर में तो कितना होगा, डेढ़ सौ होगा, डेढ़ सौ होगा, आगे कैरी चला जाएगा, उसके बारे में मत सोचो। लेकिन जीरो कितना बनेगा, एक। क्या किसी पूर्ण घन संख्या में एक जीरो बन सकता है? नहीं बन सकता है। लगाएंगे पूरी तरह गलत। छः से गुणा करोगे, पचहत्तर छक्के कितना होता है, पचहत्तर छक्के चार सौ पचास होगा, चार सौ पचास होगा, एक जीरो पॉसिबल ही नहीं है। अब क्या बचा हमारे पास, ऑप्शन बचा तीन और पाँच। तीन और पाँच, पचहत्तर का मतलब क्या होता है, पचहत्तर होता है पच्चीस तीय पचहत्तर। ये यहाँ पर पचहत्तर बन रहा है, इसका मतलब है प-, आ, जो, आ, पाँच है इसमें कितनी बार है, दो बार है, और यहाँ तीन एक बार है। इसमें, इसमें कितनी बार भी हो, लेकिन अभी ध्यान किस पर है, लास्ट में हमारे पचहत्तर पे है। और आप कहीं पर भी टेबल करके देख लेना, ये जो पचहत्तर आया है, आप पच्चीस का पहाड़ा पढ़ो, पच्चीस तीय पचहत्तर, एक सौ पच्चीस आने की कहानी अलग है, वो पांच बार में आता है, लेकिन एक सौ पचहत्तर, दो सौ पचहत्तर और, अ, फिर उसके बाद, अ, तीन सौ पचहत्तर, ये पाँच की टेबल में नहीं आता, इसमें से पाँच गायब रहता है पचहत्तर वाले में से, पचहत्तर वाले में पाँच गायब रहता है। तो पाँच सिर्फ कितनी बार रहता है इसमें, दो बार रहता है। एक बार और पाँच से गुणा करोगे तो पूर्ण घन की कंडीशन ये बन जाएगी। यहाँ पर ये है लॉजिक से सॉल्व करना, तो आंसर क्या बनेगा ये। बाकी तो आपके पास विकल्प है, और विकल्प के बाद फिर हम इसे सॉल्व करके बताते हैं क्या आएगा। दो सौ इसमें पाँच से गुणा कर देंगे, हम पाँच से गुणा कर देते हैं, ये हो जाएगा पचम पच्चीस का पाँच, पाँच सत्ते पैंतीस, पैंतीस और दो सैंतीस का सात, पाँच दूनी दस, दस और कितना बचा था यहाँ पर तीन, तीन सौ पचहत्तर। अब ये लग रहा होगा सर ये कैसे हो गया 375, ये 375 होता है 125 का तीन गुना, 125 में पाँच तीन बार आता है, ये ध्यान रखना, 125 में पाँच तीन बार आता है और 125 का तीन गुना होता है 375। तो किसी फरेब में नहीं आना, जो यहाँ बताया बिल्कुल सही है वो। चलो वापस आते हैं, भूल गए हम कहाँ थे। पाँच दूनी दस, दस और तीन तेरह, फिर पाँच तीय पंद्रह, पंद्रह और एक सोलह की छः, पाँच तीय पंद्रह, पंद्रह और एक सोलह। इसका घनमूल निकालना है, घनमूल निकालने के लिए इसे हटा के सीधे पाँच लिख दो। और ये किसके घन की रेंज में आ रहा है, ये घन की रेंज में आएगा पाँच का 125 होता है, छः का 216 होता है, तो पाँच की रेंज में आ रहा है, मतलब ये क्या है पचपन। आप 55 का क्यूब निकाल लें और आपको आंसर मिल जाएगा, 55 का क्यूब ये आ जाएगा, तो अपना आंसर एकदम ठीक है। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। वेरीफाई करना बता दिया और सॉल्व करना बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है nine one one two five five one two. अब क्यूब रूट निकालना, घनमूल निकालना तो जस्ट पिछले क्वेश्चन में ही बताया है, तो अब हमारे लिए वो बड़ा आसान काम है। Nine one one two five, ये तीन अंक उड़ाए, इसके लिए क्या लिखा अपन ने फाइव, ये थर्ड रूट ऑफ फाइव। फिर क्या बचा इक्यानवे, इक्यानवे किसके क्यूब की रेंज में, चार का चौंसठ, पाँच का एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस ऊपर निकल गया, किसकी रेंज आ रही है, चार की आ रही है, तो ये क्या होगा एक्चुअली में 45 का क्यूब, लेकिन साथ में क्या है माइनस, तो माइनस फोर्टी फाइव कितनी बार है, तीन बार है, इसलिए यहाँ पर माइनस है। स्क्वायर होता तो नहीं होता ये कहानी, ये कैसा नंबर हो जाता, इमेजिनरी नंबर हो जाता, काल्पनिक नंबर, काल्पनिक संख्या हो जाती। और यहाँ दी है मतलब वास्तविक संख्या है, तो अंडर रूट से बाहर क्या आ रहा होगा, माइनस में नंबर आ रहा होगा। अब देखो ये 512 है, 512 तो याद रहना चाहिए, क्या होता है 8 का क्यूब होता है। बाहर निकालोगे क्या आ जाएगा, ये माइनस का 45 बाहर आ जाएगा और यहाँ से बाहर आ जाएगा 8, 8 बाहर आएगा। देखो हाँ ये माइनस का 8 बाहर आएगा, माइनस का 8 बाहर आएगा तो 45 और 8 कितना हो जाएगा, 45 और 8 हो जाएगा तिरपन, 53, वो भी किसका, माइनस का, 53 माइनस का। ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर। उम्मीद है ज़्यादा इसमें प्रॉब्लम नहीं आई होगी क्योंकि पिछला क्वेश्चन अपन कर चुके हैं। अगला क्वेश्चन, कोई धन 15 वर्ष 6 माह में 3 गुना हो जाता है, ये साधारण ब्याज का प्रश्न है, तो कितने समय में वह 2 गुना हो जाएगा। हम इसे बेसिक तरीके से भी कर सकते हैं और बेसिक आपको सुखा, सिखा चुके हैं हम, तो थोड़ा सा आगे चलते हैं लॉजिकल वे में। ब्याज कितना मिल रहा है, 3 गुना हो रहा है, मतलब ब्याज कितना मिल रहा है, 2 गुना मिल रहा है, 2 गुना ब्याज मिल रहा है 15 वर्ष 6 माह में, 15 वर्ष 6 माह में 200 ब्याज मिल रहा है, 100 रुपये अपन मूलधन मान लें, 200 ब्याज मिल रहा है, तो 200 ब्याज मिलने के लिए कितना समय लग रहा है, 15 वर्ष 6 माह, 15 गुणा 12, वर्ष के हिसाब से महीने में कन्वर्ट करेंगे तो 15 गुणा 12 करोगे 180 होगा, 180 और 6 माह ये कितने, 186 माह।
साधारण है, साधारण है तो एक ब्याज के लिए कितना लगेगा, हमें कितना निकालना है, दोगुना हो जाता है, मतलब सौ रुपये दें तो दो सौ रुपये हो जाए, तो ब्याज कितना चाहिए हमें, सौ। तो एक निकालने के लिए हम क्या करते हैं, एक सौ छियासी बटा दो सौ, एक सौ छियासी बटा दो सौ, ये एक रुपये का ब्याज, लेकिन चाहिए कितना, सौ, तो सौ गुना कर देंगे तो ये आ जाएगा माह में, मंथ्स में आ जाएगा। देखो कितना आ जाएगा, दो से भाग लगाओगे ये आ जाएगा तिरानवे, नाइन्टी थ्री। नाइन्टी थ्री का मतलब क्या होता है, बारह से इसमें भाग लगाओगे, अभी महीने हैं, बारह से भाग लगाओगे कितनी बार जाएगा, सात बार, बारह सत्ते चौरासी, बारह वर्ष बचेगा कितना, नौ, जो महीने हैं नाइन मंथ, बारह वर्ष नौ माह, बारह वर्ष नौ माह, ऑप्शन नंबर बी ये आंसर बनेगा। शायद ऐसा लग रहा है कि कभी ये क्वेश्चन करवा दिया है, लेकिन फिर भी ठीक लगा करवा दिया, अब रिपीट नहीं होगा क्योंकि मार्क कर लिया हमने। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक आदमी ने आठ सौ रुपये दस प्रतिशत वार्षिक दर से साधारण ब्याज पर उधार लिए तथा वही धनराशि दूसरे व्यक्ति को चक्रवृद्धि ब्याज पर उधार दे दी। दो वर्ष पश्चात उसके पास उसके द्वारा प्राप्त धन होगा। एक्चुअली में ये प्राप्त धन की जगह क्या है, दो वर्ष बाद प्राप्त उन धनों का अंतर क्या होगा, प्राप्त धन का अंतर का अंतर क्या होगा, क्योंकि ब्याज तो अच्छा खासा मिलेगा, इतना नहीं मिलेगा। अब चलते हैं हम अपने क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं क्वेश्चन में क्या है। दस प्रतिशत दर से दिया। अब दस प्रतिशत दर से पिछले जो लेक्चर था वहां समझाया था डिफरेंस निकालना, कैसे सिखाया था, x plus y plus x y upon hundred. इसमें जो डिफरेंस होता है वो इस पार्ट में रहता है अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट अलग अलग है तो, सेम है तो x और y की जगह सेम आ जाएगा। तो ये तो कॉमन रहेगा साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज में, दस परसेंट यहाँ दस परसेंट यहाँ, तो ये तो सिंपल में भी मिलेगा बीस परसेंट। तो इसे हटाया तो इस डिफरेंस पर हमारा ध्यान रहेगा। ब्याज दर कितना है, दोनों वर्ष दस प्रतिशत है, दस गुणा दस बटा सौ, तो सौ बटा सौ का मतलब क्या है, अंतर कितने परसेंट का आना है, एक परसेंट का आना है, और है कितना, आठ सौ रुपये, आठ सौ रुपये का एक परसेंट। जब सौ परसेंट में से एक जीरो उड़ाया जाता है तो ये दस परसेंट बचता है, दो जीरो उड़ा देते हैं तो एक परसेंट बचता है, दो जीरो हटा दोगे आठ आ जाएगा, एक परसेंट, तो आठ अंतर बनेगा। ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर हो जाएगा। इस तरह से हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। ना हमें साधारण ब्याज निकालना है ना चक्रवृद्धि निकालना है, सीधा हम अंतर निकाल सकते हैं। इसे ब्याज पर ब्याज कहा जाता है, समझा चुके हैं इसे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन, हम जल्दी में थे, इसको हमने कट किया तो कट करने में ऑप्शन ही इसके चले गए, ऑप्शन चले गए तो बिना ऑप्शन के अब हमें इसे सॉल्व करना है। चलिए सॉल्व करते हैं अपन। एक व्यक्ति द्वारा 20 वस्तुएं 60 रुपए में बेचने पर 20 प्रतिशत का लाभ हुआ, मतलब जो 60 रुपए है ना उसमें 20 प्रतिशत लाभ शामिल है। और लाभ कब मिलता है, जब कॉस्ट प्राइस आ जाती है, उसके बाद जो एक्स्ट्रा पार्ट होता है वो लाभ होता है। तो मिलेगा कितना, सीपी प्लस ट्वेंटी परसेंट, मतलब कितने परसेंट मिलेगा, एक सौ बीस प्रतिशत। तो एक सौ बीस प्रतिशत है कितना? एक सौ बीस प्रतिशत है साठ रुपए। लेकिन सीपी कितना होता है? सीपी तो सौ प्रतिशत होता है, तो सौ प्रतिशत निकाल लेते हैं। जब अपन एक प्रतिशत निकालेंगे तो ये पूरा नीचे चला जाएगा साठ बटा एक सौ बीस, लेकिन सौ प्रतिशत भी निकालना है इसलिए गुणा सौ। साठ से इसको काटोगे दो बार, दो से इसको काटोगे तो ये रुपए में कितना आ जाएगा? कॉस्ट प्राइस कितनी आ गई? कॉस्ट प्राइस आ गई उसकी पचास रुपए। उसने पचास रुपए में कितनी वस्तुएं खरीदी थी? बीस वस्तुएं। वो बोल रहा है कि साठ रुपए में उसने कितनी खरीदी। तो अब अपन चलते हैं रिक्वायर्ड पर। रिक्वायर्ड में अपन को पहले से गिवन पता क्या है कि पहले से पचास रुपए में ये जो सौदा था अपना, साठ रुपए में अपन ने कितनी बेच दी? बीस वस्तुएं। इस सौदे में ये बीस वस्तुएं कितने की खरीदी थी? पचास की। तो अपन को खरीद पता है कि पचास रुपए में अपन ने कितनी खरीदी थी? पचास रुपए में खरीदी हमने बीस। तो साठ रुपए में निकालना है कितनी खरीदी, तो एक रुपए में निकालेंगे पहले तो बीस बटा पचास, और साठ रुपए में निकालना है इसलिए गुणा साठ। पाँच से सॉरी जीरो से जीरो काट देंगे, पाँच से काटोगे ये चार बार, छः चौक चौबीस। तो ये चौबीस वस्तुएं खरीदी थी पहले। या यूं निकालोगे रुपए ऊपर वस्तुएं नीचे, कितनी? बीस। कितने की? ढाई रुपए की एक। कितने की देखना है? साठ रुपए की देखना है। तो ढाई ढाई से एन मिलाकर कितनी आ गई है? कितना रुपए हो गया? साठ। ढाई से काटोगे ये, पच्चीस से काटोगे ये, चौबीस बार कट जाएगा। एन बराबर क्या हो जाएगा? चौबीस। ये तो सिंपल है, आप लोग कैलकुलेशन कैसे भी कर सकते हो। आपको पता चल गया पचास में अगर बीस आई हैं तो एक कितने की होगी? ढाई की। साठ में कितनी आ जाएंगी? चौबीस आ जाएंगी। थोड़ी सी लॉजिकल बात है, बाकी ये करके हमने दिखाई दिया है, चौबीस ऑप्शन है ही नहीं। दसवां नौवां क्वेश्चन, इकतालीस रुपए की राशि को पचास लड़कों एवं लड़कियों में मध्य बांटा गया। प्रत्येक लड़के को नब्बे पैसे तथा लड़की को साठ पैसे प्राप्त हुए। लड़के एवं लड़कियों की संख्या का अनुपात ज्ञात कीजिए। ये रेशियो का क्वेश्चन है। एक्चुअली में ये एलिगेशन मिक्सचर का क्वेश्चन है, और जो एलिगेशन होता है वो होता है एक तरीका सॉल्यूशन का, सॉल्व करने का। तो इसमें आपको बेसिक जैसा फील नहीं आएगा, आप कैलकुलेशन फील कर सकते हैं कि आपकी कैलकुलेशन ईजी हो गई। तो हम कैलकुलेशन को इजी करते हैं। बेसिक हम रेशियो में सिखाया है किसी वीडियो में, लेकिन अभी हम बेसिक नहीं कर रहे हैं। अभी हम चलते हैं, हम देखते हैं ओवरऑल कितना आ, मिल रही है राशि। ओवरऑल कितनी मिल रही है? पचास लड़कों एवं लड़कियां, टोटल कितने हैं? पचास। मिल कितना रहा है? इकतालीस रुपये। तो ओवरऑल देखें पचास इकतालीस बटा पचास, तो ओवरऑल देखने जाएंगे तो क्या मिल रहा है? Point eight two rupees, point eight two rupees या बयासी पैसा।
बयासी पैसा पर हेड पड़ रहा है ओवरऑल देखा जाए। लेकिन यहाँ क्या पता चल रहा है, बॉयज़ का खर्चा खर्चा ज़्यादा है, गर्ल्स सेविंग कर लेती हैं, बॉयज़ को फिर भी कम पड़ता है, उधार लेने की नौबत ही आ जाती है मंथ के लास्ट में। यहाँ गर्ल्स को पैंसठ पैसा ये पर यूनिट पड़ रहा है, लेकिन ओवरऑल पर यूनिट की क्या कहानी है, ओवरऑल कहानी है बयासी पैसा। यहाँ डिफरेंस देखेंगे, याद रखना इसमें फीलिंग इसलिए नहीं आ रही है क्योंकि ये मेथड है, मैकेनिकल मेथड है, ये सॉल्यूशन नहीं है जो बेसिक है, वो ये बेसिक नहीं है। तो पैंसठ और बयासी का अंतर कितना होगा, ये होता है सत्रह अनुपाते नब्बे और बयासी का अंतर, नब्बे और बयासी का अंतर आठ, ये आ गया ratio seventeen raise to eight, सत्रह अनुपाते आठ, ऑप्शन नंबर बी। बेसिक से सॉल्व करने जाते, बेसिक से हम यहाँ इक्वेशन बना देते हैं आपको। बॉयज़ और गर्ल्स को मिला के 50 लोगों को कितना मिल रहा है, 41 मिल रहा है, 50 लोगों को मिल रहा है 41, तो 41 रुपये मिल रहा है। तो कहानी क्या हो जाती इसमें, टोटल ये कहानी हो जाती इकतालीस रुपये, इकतालीस रुपये। बॉयज़ टोटल 50 लोग हैं, 50 लोगों में बॉयज़ अगर एक्स होंगे तो गर्ल्स क्या होंगी, 50 माइनस एक्स। देखो एक लड़के को कितना मिल रहा है, 90 पैसा, दो लड़कों को 180 पैसा, तीन लड़कों को 270 पैसा। जितने लड़के हैं उतने से गुणा कर रहे हो। अगर हम सभी लड़कों का पैसा इकट्ठा करें तो बताओ इसे अपन क्या कर लें, इकतालीस सौ कर लेते हैं अपन, इकतालीस सौ, ये होगा 90 पैसा गुणा एक्स, या नब्बे एक्स लिख देते हैं सीधा, प्लस गर्ल्स को कितना मिल रहा है, एक लड़की को मिल रहा है पैंसठ पैसा, लड़कियां हैं कितनी, 50 माइनस एक्स। इसे आप सॉल्व कर लोगे, इससे एक्स मतलब बॉयज़ की संख्या आ जाएगी और 50 में से घटा दोगे गर्ल्स की संख्या और रेशियो निकाल सकते हो। ये बेसिक इक्वेशन आपका बनेगा। और आपको हम बताएं यही कैलकुलेशन यहाँ पर की है, यही कैलकुलेशन है। अब हम इसको और एक्सप्लोर नहीं कर रहे हैं, ये इसी कैलकुलेशन में घटाने पर पहुँच जाएंगे, भाग देने पर अभी नहीं कर रहे हैं हम, कहीं पर फिर देख लेना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एक बिजली का खंभा 14 मीटर लंबा है तथा उसकी परछाई 10 मीटर है। आप लोग एक चीज़ समझना, जो maths में भी सिखाया जाता है, जब हम रेशियो की बात करते हैं ना, अनुपात का उपयोग मानचित्रण में किया जाता है। मानचित्रण में होता है रेशियो के फॉर्म में कि रेशियो कितना, अगर 1000 किलोमीटर है तो 1000 किलोमीटर को 1 सेंटीमीटर या 1.1 सेंटीमीटर कुछ भी रेशियो बना के अपन मैप में बना देते हैं। इतने से कागज़ में हम पूरे भारत को समा देते हैं, जबकि है बहुत विशालकाय।
तो बहुत लंबी दूरी को सीमित करने के लिए हम उसमें रेशियो का यूज़ करते हैं। वैसे ही परछाई की भी निश्चित कहानी होती है। तो परछाई जितना पोल बना हुआ है, ये खंबा है, सूर्य यहाँ आ रहा है, तो यहाँ से वो परछाई बनाएगा। इसकी अगर डेढ़ गुनी बना रहा है, दूसरा ऑब्जेक्ट खड़ा है उसकी भी डेढ़ गुनी बनाएगा, तो वो किसके हिसाब से बनाता है, रेशियो के हिसाब से बनाता है, उसमें डिफरेंस नहीं होता ऑब्जेक्ट के हिसाब से। तो वैसे ही यहाँ पर अगर चौदह मीटर की परछाई दस मीटर बन रही है, ऊपर हम एक्चुअल लंबाई लिख लेते हैं चौदह और नीचे लिख ली हमने परछाई। दूसरी कंडीशन में यदि इन्हीं परिस्थितियों समान हो तो उस पेड़ की लंबाई क्या होगी जिसकी परछाई, परछाई तो हम नीचे लिख रहे हैं पंद्रह और ये है x, पाँच से काटोगे ये तीन हो जाएगा, पाँच से काटोगे ये दो हो जाएगा, तीन यहाँ जाएगा, या दो से इसको काट दो कितना हो जाएगा सात, दो से इसको काट देंगे सात और तीन से यहाँ गुणा होगा सात तीन इक्कीस, तो उस पेड़ की ऊंचाई कितनी है इक्कीस मीटर, ऑप्शन नंबर ए हमारा आंसर। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न हमसे बोल रहा है यदि भिन्न, ये तीन पाँच भिन्न दे रहा है, इन भिन्नों को लिखना है, बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित किया जाता है। सबसे पहले सबसे छोटा लिखना है, सबसे छोटा सबसे पहले लिखना है और फिर उसके बाद बताना है चौथी भिन्न कौन सी होगी। पांच में से चौथी पूछ रहा है, तो अब अच्छा खासा सवाल पूछ लिया है उसने। अब हम चलते हैं छोटा देखते हैं। छोटा देखने के लिए अब देखो अभी तक हम जो फ्रैक्शंस ले रहे थे उनमें एक का डिफरेंस होता था, लेकिन यहाँ एक का डिफरेंस नहीं है, डिफरेंस अलग-अलग है, डिफरेंस अलग है। यहाँ तीन का है, यहाँ पाँच का है, यहाँ पाँच का है और यहाँ अलग है, वहाँ भी पाँच का है। तो अब देखने चलते हैं, हम छोटी भिन्न देखते हैं। आठ से क्रॉस मल्टीप्लाई से आठ दूनी सोलह, पाँच तीन पंद्रह, ये छोटी है। इनमें डिफरेंस कितना है तीन आठ चार नौ, ये पाँच का ही डिफरेंस है इसमें, इसमें और इसमें। तो इन तीनों में देखते हैं, जो बड़ी दिख रही है वो बड़ी होगी, जो छोटी दिख रही है वो छोटी होगी। तो यहाँ छोटी सबसे छोटी कौन सी दिख रही है, ऊपर तीन है, तो यही सबसे छोटी होगी। तो इन तीनों की कहानी खत्म हो गई। अभी सबसे छोटी भिन्न हम देख रहे हैं, अभी सिर्फ इसको इससे कंपैरिजन कर रहे हैं। तेरह तीन उनतालीस, आठ पंजे चालीस, तो उनतालीस ही क्या होगा, सबसे छोटा होगा। तो सबसे छोटी भिन्न कौन सी आ जाएगी, तीन बटा आठ, तीन बटा आठ सबसे छोटी भिन्न आ जाएगी। अब देखते हैं इन दोनों का, इसे हटा दिया आप हमने, इसे हटा दिया, नौ दूनी अठारह, पाँच चौक बीस, नौ दूनी अठारह, अठारह छोटा होता है, अठारह छोटा होता है तो इसे हम ले लेंगे, इसे लिया, इसे कंपेयर किया हमने इसके साथ, तेरह दूनी छब्बीस और ये पच्चीस, तो ये छोटा हो गया, इसको हटा दिया हमने, ये पच्चीस छोटा होता है, तेरह दूनी छब्बीस और पचम पच्चीस, पच्चीस छोटा होता है। फिर इसको इसके साथ में चेक करेंगे, ग्यारह पंजे पचपन और तेरह छक्के अठहत्तर, तो ये पचपन छोटा होता है। तो अगला क्या आ जाएगा, पाँच बटा तेरह, पाँच बटा तेरह भी हटा दिया हमने। अब फिर लेते हैं इन दोनों का कंपैरिजन करते हैं, नौ दूनी अठारह और पाँच चौक बीस, यही छोटा है, पहले भी यही आ रहा था। इस छोटे का कंपैरिजन हम करते हैं इससे, ग्यारह दूनी बाईस और छः पंजे तीस, तो अब छोटा कौन सा आ रहा है, दो बटा पाँच, दो बटा पाँच, दो बटा पाँच आ गया, ये भी हटा दिया। फिर इसके बाद ग्यारह चौक चवालीस, छः नाम चौवन, चवालीस छोटा है तो चार बटा नौ और छः बटा ग्यारह। चौथे नंबर पर कौन सा आ रहा है, चौथे नंबर पर आ रहा है चार बटा नौ, ऑप्शन नंबर बी हमारा आंसर। हाँ बिल्कुल किसी के दिमाग में आ रहा होगा सर पूरे में सौ का गुणा कर देते हैं फिर भाग लगा के अप्रॉक्स से सॉल्व कर देते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल इसको इस तरह से कर सकते हैं। सौ से सभी में गुणा करके फिर भाग लगा दो तो अप्रॉक्स हमें पता चल जाएगा। सौ से भी नहीं दिक्कत है तो हज़ार से भी कर सकते हो, जिससे करना चाहो उससे कर सकते हैं, दो सौ से गुणा करके कर सकते हो, आ जाएगा आंसर। तो वो आपकी जिम्मेदारी है, अगर आपको करके देखना है और सूटेबल लगता है तो उसे अपने दिमाग में बिठा के रखना, ऐसा कुछ आ जाता है तो वैसे करना है। यहाँ आंसर आ गया हमारा ऑप्शन नंबर बी। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन फिर आ गया ऐड करने का। अब यहाँ आपको बस साइन का थोड़ा सा ध्यान रखना है। जैसे देखने में हमें भी एक बार लगा था यहाँ पर प्लस, लेकिन ये क्या है एक्चुअली में माइनस है, और ऐसी गलतियाँ हमने की और बहुत अच्छा लगा आप लोग जब बोल देते हो कि सर आपने वहाँ ये ले लिया, और बहुत अच्छा लगता है, हमें लगता है आप लोग वाकई में हम मेहनत कर रहे हैं तो आप लोग इसका यूज़ कर रहे हो, तो वो अच्छी चीज़ है। तो यहाँ पर ध्यान देंगे हम, क्या है यहाँ पर माइनस। अब नीचे जीरोज़ हैं तो इन जीरो को हम हटा के सिंपल कर लेते हैं और बाद में भाग दे देंगे उतने जीरो से। तो कितने जीरो हटाना है अपन को, चार जीरो अपन ले लेते हैं, तो चार जीरो हटाना है अपन को। तो अपने लिए अब क्वेश्चन क्या हो जाएगा, लास्ट में आंसर में भाग दे देंगे चार जीरो से। यहाँ से देखो एक जीरो कट जाएगा, तीन तो फिर भी बचे रहेंगे, ये दो हज़ार, फिर इसमें तीन जीरो कट जाएंगे, एक जीरो तो फिर भी बना रहेगा, ये बीस, दो जीरो कट जाएंगे लेकिन दो जीरो बचे रहेंगे, यहाँ तो चारों जीरो कट जाएंगे, दो बचेगा। दो हज़ार में से दो सौ गए, दो हज़ार में से दो सौ गए, कितने बचे अठारह सौ, अठारह सौ बीस और अठारह सौ बाईस। अब कितना है अठारह सौ बाईस, लेकिन हमें तो चार जीरो से भाग लगाना है, चार जीरो से भाग लगा देंगे तो पॉइंट वन एट टू टू हमारा आंसर बनेगा, ऑप्शन नंबर डी। उम्मीद है इसमें आपको कोई परेशानी नहीं हुई होगी, कोई भी परेशानी नहीं। अब चलते हैं हम आगे की तरफ। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है एक अनवसानी किंतु आवर्ती, मतलब नॉन टर्मिनेटिंग अशांत संख्या आवर्ती दशमलव है। जो दशमलव है वो कैसा है, रिपीट हो रहा है, आवर्ती दशमलव है, रिपीटेशन है। अगर रिपीटेशन हो रहा है और वो शांत नहीं है, उदाहरण के तौर पर ये इस तरह से one point two three two three टू थ्री इस तरह से नंबर है टू थ्री, और इसे आप क्या लिखोगे, one plus point two three पर बार, और टू थ्री पर बार है मतलब ये क्या होगा, twenty three upon ninety nine, निन्यानवे यहाँ जाएगा, बाईस जोड़ोगे क्या हो जाएगा, तेईस जोड़ोगे ये एक सौ बाईस बटा निन्यानवे, ये फ्रैक्शन। और ऐसे नंबर को आप क्या बोलते हो, इसे बोलते हैं रैशनल नंबर या परिमेय संख्या, ऑप्शन नंबर सी। प्राकृतिक संख्या नहीं है, गिनती होती है, पूर्ण संख्या उसमें जीरो मिला लिया जाता है, तो वैसा भी नहीं है प्राकृतिक संख्या में जीरो मिला के बता रहे हूँ। परिमेय संख्या इसे कहा जाता है जिसमें पॉइंट वाले सारे फ्रैक्शन शामिल हो जाते हैं, चाहे शांत हो या अशांत हो। अपरिमेय संख्या ऐसी संख्याएं जिन्हें लिखने के लिए स्पेसिफिक साइन, स्पेसिफिक साइन की आवश्यकता होती है, उन्हें अपरिमेय संख्या कहते हैं। जैसे root two, root three, root five और पाई, ऐसे नंबर्स को कहा जाता है अपरिमेय संख्या। और परिमेय संख्या में बाईस बटा सात भी शामिल हो जाता है, क्योंकि ये एक रिकरिंग नंबर है, ये एक आवर्ती संख्या है, जहाँ तक है छः अंक के बाद ये रिपीट होने लगता है। और पाई यहाँ पर आता है, अपरिमेय संख्या है, वो रिपीट नहीं होता है। बस ये ध्यान रखना है हमें, अपरिमेय संख्या। अपरिमेय इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये निश्चित होती ही नहीं है, एग्जैक्ट होती नहीं है। तो परिमित मतलब होता है सीमित, और ये सीमित नहीं होती, इसलिए इनको अपरिमेय संख्या कहा जाता है। चलते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अगला प्रश्न हमारा, किसी संस्था में सदस्यों की संख्या 2500 है, यदि एक संख्या पहले वर्ष 10 प्रतिशत बढ़ती है, दूसरे वर्ष 10% घट जाती है, तो दो वर्षों के बाद सदस्यों की संख्या में कितने प्रतिशत की वृद्धि या कमी होगी। इस तरह के प्रश्नों को या एक संख्या संख्या में प्रतिशत परिवर्तन को लेकर हमने बताया है कि जो रिलेशन यूज होगा हमारा वो यही रिलेशन होगा, x plus y plus X Y upon hundred. वो एक संख्या में भी चेंज करेगा तब भी हम इसी तरह बात करेंगे, और यहाँ वो सदस्यों की संख्या में ही चेंज कर रहा है, एक बार बढ़ रही है एक बार घट रही है। जो बढ़ रही है उसके लिए प्लस टेन, घट रही है उसके लिए माइनस टेन, तो ten into minus ten upon hundred. ये प्लस टेन और माइनस टेन ये तो पहले ही कट गए, ये दोनों जीरो कटे, लेकिन ये ध्यान रखेंगे वन और माइनस वन, तो ये क्या बचेगा माइनस वन परसेंट, मतलब ये क्या हो रही है, कमी हो रही है। पहला ऑप्शन ना वृद्धि ना कमी गलत, दूसरा ऑप्शन पच्चीस सदस्यों की वृद्धि, वृद्धि तो हो ही नहीं रही, कमी गलत, आखिरी नन ऑफ these they रहा है तो बचा option number C, none of these कुछ केसेस में आंसर होता है, लेकिन यहाँ 25 सदस्यों की कमी, एक प्रतिशत की कमी, एक प्रतिशत कितना होगा, दो जीरो हटा दो, 25 की कमी, ऑप्शन नंबर सी हमारा आंसर हो जाएगा। चलते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल ज्योमेट्री से क्वेश्चन नंबर 15, पंद्रहवां प्रश्न। पंद्रहवां प्रश्न बोल रहा है हमसे, यहाँ पर ये दे रहा है, अब इसमें क्या पूछ रहा है वो, y माइनस एक्स पूछ रहा है, y बड़ा आने वाला है, जो भी आने वाला है हम तो अपना सॉल्व करने चलते हैं। यहाँ हम सॉल्व करने जाएंगे, ये 120 है, देखो यहाँ जो एंगल होगा, और हम कई बार बोले हैं कि अगर दो लाइन हैं इस तरह से हैं तो इन दोनों एंगल का सम कितना होगा, योग कितना होगा, 180 होगा। और इसको थ्योरी में और क्वेश्चंस में देखा बताया है हमने, और यूट्यूब पर भी पड़े हुए हैं इसके क्वेश्चंस तो ज्योमेट्री के जहाँ तक हैं। तो यहाँ 180 बनेगा, मतलब x कितना आने वाला है, ये साठ। ये तो शीर्षाभिमुख कोण है तो x यहाँ बने या यहाँ बने एक ही बात है, और इन दोनों को मिला के 180 होगा तो 60 यहाँ आ जाएगा। अब ये y यहाँ बन रहा है, y यहाँ बन रहा है, ये 110 यहाँ लिखने के बजाय तो हम यहाँ लिखना पसंद करेंगे, ये 110 है, और फिर वही कहानी, दोनों को मिला के कितना होगा, दोनों को मिला के 170, 180 होगा, 180 होगा तो ये 110 है, तो यहाँ कितना बचा, यहाँ बचेगा 70 डिग्री। अब क्या पूछ रहा है, दोनों का अंतर, 70 और 60 का अंतर कितना होगा, 10 डिग्री, ऑप्शन नंबर बी। तो सिंपल क्वेश्चन था, 2018 में ही पूछा था यूपी में। अगला प्रश्न, दिए गए चित्र में ए बी सी डी एक चक्रीय चतुर्भुज है, तब क्रमा, आ, क्रमित युग्म एक्स वाई है। एक्स और वाई की वैल्यू बतानी है। चक्रीय चतुर्भुज की प्रॉपर्टी होती है जो अपोजिट वर्टाइसेस होते हैं, विपरीत शीर्ष होते हैं, उनके कोणों का योग 180 अंश होता है। ये चक्रीय चतुर्भुज की प्रॉपर्टी होती है। तो यहाँ देखेंगे इन दोनों का योग 180 है, तो पहले हम इनका देखते हैं, four x plus four y plus twenty लिखते हैं इसको, four x plus four y plus four y plus five is equal to, sorry plus twenty is equal to one eighty degree. पूरे में पाँच से भाग लगता दिख रहा है, पाँच से भाग लगा के इसे हम यहाँ ले जाते हैं या इसे यहाँ ले जाके हम चार से भाग लगा देते हैं। ये 160 बचेगा, 160 में चार से भाग लगाओगे 40 बचेगा, ये बचेगा x और ये बचेगा y। x plus Y बराबर क्या है, 40 है। फिर उसके बाद हम देखें इन दोनों का योग हम निकालने की कोशिश करेंगे, इन दोनों का योग निकालेंगे तो ये होगा seven x plus three y plus minus five, तो ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, ये 180 बचा, ये 180 बचा। अब लगाते हैं हम एलिमिनेशन मेथड, विलोपन विधि हम लगाते हैं। विलोपन विधि के अकॉर्डिंग अपन किसी को भी सेम कर लेते हैं और घटा देते हैं। अपन किसे सेम कर लेते हैं, y को कर लेते हैं, छोटा है बड़ा गुणा नहीं करना पड़ेगा, तो हम तीन से इसमें गुणा कर देते हैं। इसमें तीन से गुणा करो और इसमें से घटा दो नीचे वाले में से। सात में से तीन एक्स घटाओगे कितने एक्स बचेंगे, चार एक्स बचेंगे। तीन में से तीन घटा दिए, तीन चौक बारह, एक सौ बीस, एक सौ अस्सी में से एक सौ बीस घटाओगे तो क्या बचेगा, साठ। एक्स बराबर कितना आ जाएगा, पंद्रह डिग्री। एक्स पंद्रह आएगा, पंद्रह यहाँ रखोगे एक्स पंद्रह आएगा, पंद्रह यहाँ लेकर जाओगे तो चालीस में से पंद्रह घटाओगे कितना बचेगा, पच्चीस बचेगा। तो y बराबर क्या आ जाएगा, पच्चीस डिग्री। पंद्रह और पच्चीस, पंद्रह पच्चीस, option number A, option number A answer. Easy question था ये भी, बस प्रॉपर्टी याद दिलानी थी इसलिए क्वेश्चन लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्रायंगल से है, ट्रायंगल में भी थ्योरम से, इसमें थ्योरम लगेगी मध्य बिंदु प्रमेय। मध्य बिंदु प्रमेय बोलती है यदि किसी त्रिभुज की, यहाँ पर इसको पढ़ के देखना, बी सत्तर दे रहा है, सी साठ दे रहा है, ठीक है, ई ये वाला जो पॉइंट है ये बी सी का ये जो पॉइंट है बी और सी का मिड पॉइंट है, ई एफ जो पॉइंट है वो ए और बी का मिड पॉइंट है, इसलिए इन्हें बोलेंगे मध्य बिंदु। और यहाँ पर लगेगी मध्य बिंदु प्रमेय, ऐसा यहाँ पर बोला है मध्य बिंदु है। तब एंगल पूछा है एफ से, एफ से ई पर जाओ और ई से बी पर, ये वाला एंगल पूछा है अपन से। देखते हैं अभी मध्य बिंदु प्रमेय होती है यदि, यदि किसी त्रिभुज में दो भुजाओं के मध्य बिंदुओं को मिलाया जाता है तो वह तीसरी भुजा के समानांतर भुजा होती है। दो भुजाओं के स-, आ, मध्य बिंदुओं को मिलाया जाता है वो तीसरी भुजा के समानांतर आती है। तो ये कैसी है, समांतर है। तो ये त्रिभुज कैसे होंगे, ये त्रिभुज होंगे समरूप त्रिभुज। समरूप त्रिभुज होंगे तो यहाँ का एंगल रिफ्लेक्ट होकर यहाँ आ जाएगा, तो ये 60 यहाँ आ जाएगा, यहाँ का एंगल यहाँ बनेगा। ये दोनों कैसी आ जाएंगी, पैरेलल लाइन आ जाएंगी और हाफ आ जाती है, ये लाइन हाफ हो जाती है। तो 60 एंगल यहाँ पर आ जाएगा, तो 60 आंसर ऑप्शन नंबर बी। बस थ्योरम याद दिलानी थी। अब ये अंदाज़ा लग रहा है कि ट्रिग्नोमेट्री में, आ, सॉरी ज्योमेट्री में, ट्रिग्नोमेट्री से याद आया, ट्रिग्नोमेट्री के भी क्वेश्चंस लेना है, लॉगरिदम के क्वेश्चंस लेना है जो यहाँ जनरली देखने को नहीं मिलते हैं, तो वो क्वेश्चन हम एक्सरसाइज अलग से ले लेंगे और आपको उसके बाद करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सैटरडे को हम अवेलेबल नहीं रहते हैं, लेकिन ये लेक्चर आपको सैटरडे को मिल रहा है, इसके बाद शाम तक शायद नहीं मिलेगा, लेकिन संडे से वो फ्रीक्वेंसी भी बढ़ जाएगी, हमारी अवेलेबिलिटी भी बढ़ जाएगी, उपलब्धता भी बढ़ जाएगी। तो वहाँ हमें ट्रिग्नोमेट्री भी आप लोगों को देना और लॉगरिदम भी देना है, तो वो हम दे देंगे, हमें याद है क्योंकि सिलेबस में लिखा हुआ है, निश्चिंत रहो आप लोग। अब चलते हैं एटीन्थ क्वेश्चन पर। यदि किसी वर्ग के विकर्ण को दोगुना कर दिया जाए तो उसका क्षेत्रफल होगा। देखो, हालांकि हम थ्योरम, आ, उसमें थ्योरी में बता चुके हैं, चाहे वो, आ, वृत्त में परिधि बोले, त्रिज्या बोले, व्यास बोले, कुछ भी बोले, सभी का मतलब होता है, आ, वो त्रिज्या की बात कर रहा है। वैसे ही वर्ग में विकर्ण, भुजा, परिमाप सभी क्या रहते हैं, ए से मिलकर बने होते हैं। इसको और थोड़ा सा यूं समझना, भुजा क्या होती है ए, परिमाप क्या होता है फोर ए, विकर्ण क्या होता है रूट टू ए। देखो बाकी पार्ट क्या है कांस्टेंट, सिर्फ बदलेगा क्या, ए बदलेगा। तो सिर्फ ए में वो चेंज कर रहा है, वो बताना दूसरे तरीके से चाहता है। अब ये विकर्ण है, रूट टू को थोड़ी वो चेंज कर देगा, चेंज तो किसको कर रहा है, ए को कर रहा है, ए को डबल कर रहा है। भुजा को अगर डबल कर दिया जाएगा तो क्षेत्रफल पर क्या प्रभाव पड़ेगा वो पूछ रहा है। पहले ए भुजा थी तो ए स्क्वायर था, अब टू ए भुजा हो जाएगी तो क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, फोर ए स्क्वायर हो जाएगा। बस यही वो जानना चाह रहा था कि इतना समझते हो या नहीं समझते हो, और जहाँ तक है आप लोग समझते हो इस बात को। आंसर आ जाएगा फोर टाइम्स, चार गुना। अगला क्वेश्चन, किसी आयत का क्षेत्रफल ए है, ए सेंटीमीटर स्क्वायर है और इसकी लंबाई एल है, इसका परिमाप होगा। तो ये बना लिया हमने आयत। देखो अच्छा लग रहा है ना देखने में, ऑप्शंस अच्छे लग रहे हैं। तो जो डरेगा नहीं वो इन क्वेश्चंस को आराम से कर लेगा, और आप डरते नहीं हैं क्योंकि आप हमसे जुड़े हुए हैं। क्वेश्चन से कतई नहीं डरना है। ये एल है, ये बी है, इसका क्षेत्रफल क्या आ रहा है ए। क्षेत्रफल कैसे निकालते हो आप, L into B is equal to A. अब चाहिए क्या, दिया दे क्या नहीं रहा है, चौड़ाई नहीं दे रहा है, तो बी इज इक्वल टू क्या लिख सकते हैं हम, ए अपॉन एल, क्योंकि एल और ए में ही आंसर दे रहा है तो बी को तो हटाना ही है, तो ए अपॉन एल लिखना है। परिमाप क्या होती है, पेरीमीटर होती है two of L plus B, two of L plus B, दो एल की जगह एल और ए, बी की जगह ए अपॉन एल, दो से अंदर गुणा कर दोगे two L plus two A upon L, ये आ जाएगा। कहीं दे रहा है option number two L, two A upon L, हाँ दे तो रहा है ऑप्शन नंबर टू। हमें लगा हमने क्या कर दिया, ऑप्शन नंबर टू हमारा आंसर हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन, maths का लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन है सौ प्रेक्षण है, हमने सौ कोई भी एक्सपेरिमेंट किए और उन प्रेक्षणों का समानांतर माध्य मतलब एवरेज कितना आया, पचास आया। गलती से हमने क्या किया, दो वस्तुओं तीन और बानवे जहां लिखने थे वहां तीस और उनतीस लिख दिए, तीन का जीरो उड़ा दिया और इसे हमने पलट दिया। तो एक्चुअली में हमने क्या किया, एवरेज हम कैसे निकालते हैं, एवरेज निकालते हैं योग करके भाग लगाना, मतलब जोड़ करके सॉल्व करना होता है। तो जो गलती होगी वो किस में होगी, जोड़ में होगी। तो जोड़कर देखते हैं, इन दोनों को जोड़कर कितना आना था, इनको जोड़कर आना था पंचानवे। ये पंचानवे लिखना था, लेकिन आपने लिख कितना दिया, तीस और उनतीस, उनसठ, मतलब फिफ्टी नाइन। तो आपने एरर कितनी की की, गलती कितनी की की जोड़ घटाव में, जोड़ घटाव में आपने गलती की छत्तीस की, ये गलती आपने की। और एवरेज का मतलब क्या होता है, एवरेज का मतलब होता है हर एक पर कितना, चाहे गाड़ी का एवरेज हो, कार का, बाइक का, किसी का भी एवरेज होता है, क्रिकेट में एवरेज होता है, कहीं पर भी एवरेज होता है, उसका सीधे मतलब होता है कि हर एक पर कितना है। अब ये छत्तीस की गलती हुई, कम हुई, अब इस छत्तीस को क्या करना पड़ेगा, त्रुटि सुधार में बढ़ाना पड़ेगा। लेकिन बढ़ाना किस पे है, एवरेज पे, मतलब हर एक पे, और हैं कितने, सौ लोगों पर। तो जब छत्तीस को हम सुधार करेंगे तो छत्तीस को सौ लोगों में सुधार करेंगे तो छत्तीस बटा सौ, और ये बढ़ेगा मतलब क्या होगा, प्लस का पॉइंट थ्री सिक्स। पहले कितना आया था, पचास आया था, पचास आया था, तो सुधार होने के बाद क्या हो जाएगा, fifty point three six, option number B.
ये आंसर बनेगा। और ये मौखिक तौर पर भी हो सकता था, आपको इतना लिखना भी नहीं पड़ता यदि आप समझ गए तो। अब चलते हैं हम पेडागोजी की तरफ। पेडागोजी के क्वेश्चंस देखते हैं। पहला क्वेश्चन, गणित की प्रकृति एवं संरचना में निम्नलिखित विशेषता नहीं होती है जो गणित से जुड़ी हुई नहीं है। गणित से क्या है? गणित की विषय वस्तु में सामंजस्यता होती है, बिल्कुल होती है, वो बैलेंस बिठा के रखता है, ठीक है। गणित की सभी शाखाओं का मूल आधार सेट थ्योरी है, सभी ब्रांचेस का। क्या हम ज्योमेट्री में सेट थ्योरी पढ़ते हैं? बहुत रेयर केसेस में देखने को मिलती है, अलजेब्रा में और ख़ास तौर से बीजगणित में नहीं देखने को मिलती। हमें सेट थ्योरी कहाँ देखने को मिलती? बीजगणित में बहुत कम केसेस में। समुच्चय सिद्धांत, जैसे चाय वगैरह पीने के प्रश्न आते हैं, एक पार्टी में इतने लोग चाय पीते हैं, इतने लोग कॉफ़ी पीते हैं और इतने लोग कॉमन हैं, तो वहाँ सेट थ्योरी से सॉल्व होता है। जो गोल बनाकर आप सॉल्व करते हैं वो सेट थ्योरी के अंदर आ जाता है। तो सभी जगह पर नहीं यूज़ हो पाता, बहुत लिमिटेड होता है, तो मूल आधार तो इसे अपन नहीं बोल सकते। तो ये विशेषता तो कतई भी नहीं है। ऑप्शन नंबर बी अपना यहाँ पर आंसर बन जाएगा। बाकी अपन देखेंगे गणित की भाषा सांकेतिक होती है, हमने पिछले सेशन में इसका प्रश्न किया था। अंक लिखना भी संकेत है, चिन्ह भी यूज़ किए जाते हैं, कुछ संकेत पाई जैसे संकेत भी यूज़ किए जाते हैं। गणित के निष्कर्ष निश्चित एवं तर्कसंगत होते हैं, ये तो 100% सत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है गणित सभ्यता एवं संस्कृति का दर्पण है। ये जो स्टेटमेंट है ना, ये पिछले सेशन में मैं ही बताया था, ये हॉगवेन का स्टेटमेंट है। वेन करके बताया था, वेन कर दिया तो क्या करते रहता है, वो दर्पण देखते रहता है। तो गणित सभ्यता एवं संस्कृति का दर्पण है, ये हॉगवेन का स्टेटमेंट है। ये किस तरफ इशारा करता है, ये पूछा है किस मूल्य से संबंधित है। तो ये किस मूल्य से संबंधित होगा, सभ्यता और संस्कृति है। तो सामाजिक संबंध, समाज से भी पहले इसमें एग्जैक्ट जो दे रहा है वो दे रहा है हमें सांस्कृतिक संबंध, क्योंकि संस्कृति की बात कर रहा है तो संबंध कौन सा होगा, सांस्कृतिक। अनुशासन नहीं लेंगे। और उपरोक्त सभी का तो ध्यान रखना है कि पता चले वो लुभावना लगे नहीं, थोड़े बहुत थोड़े बहुत तो होते ही होंगे सारे, तो थोड़े बहुत से कोई भी मतलब नहीं है, जो आपको स्पष्ट लग रहा है वही आपको आंसर टिक करना है। यूपीएससी नहीं है कि थोड़े बहुत होते होंगे तो लगा देते हैं अपन, वैसा नहीं है। एनसीएफ 2005 के लक्ष्य कथन के अनुसार विधायी विद्यालयी गणित उस स्थिति में नहीं होता है जहां बच्चे, जो विद्यालय का गणित है उसे विद्यालय का गणित नहीं कहा जाता, जहां पर बच्चे क्या करें, गणित का आनंद उठाने के लिए सीखते हैं। बिल्कुल सही है, आनंद उठाते हैं बच्चे गणित को सीखने का, गणित को अपने दैनिक जीवन के अनुभवों के रूप में देखते हैं, बिल्कुल देखते हैं, अर्थपूर्ण समस्याओं को रखते हैं और हल कर सकते हैं, बिल्कुल ठीक है, सूत्रों को और एल्गोरिदम को कंठस्थ करते हैं, ऐसा नहीं होगा।
कंठस्थ करने जैसी बात तो आ ही नहीं सकती। maths में जहाँ पर रटने और कंठस्थ या फिर इस तरह की बात आ जाएगी वहाँ हम समझ जाएंगे ये स्टेटमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इन्हीं पर सबसे ज़्यादा प्रहार किया गया था 2005 में, बच्चों को रटने से बाहर ले जाना है, तो यहाँ कंठस्थ करने की, रटने की बात कर रहे हैं। Option number D answer. Next question, पाठ्यक्रम का यह प्रकार कौन सा है जिसका मुख्य उद्देश्य विद्यालयों विद्यार्थियों को विषय से संबंधित ज्ञान प्रदान करना, पर्टिकुलर विषय से संबंधित ज्ञान प्रदान करना तथा विषय संबंधी समझ विकसित कर उसी विषय की समझ को विकसित कर प्रत्येक विषय को अलग-अलग स्थान दिया जाना। जब हम विषय में अंतर पढ़ें, देखो अंतर संबंध पढ़ा जाता है और अंतर पढ़ा जाता है, हम विषयों को अलग करते हैं। अगर हम अंतर संबंध पढ़ते हैं तो हमें ऐसा लगता है सभी विषय एक हैं, फिर हम अलग-अलग क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि उनमें अंतर होता है। जब हम अंतर पढ़ने लगते हैं मतलब उस विषय की विशेष विशेषताओं को हम पढ़ने लगते हैं। कुछ सामान्य विशेषताओं के आधार पर हम समानता बता देते हैं, लेकिन हर विषय अपने आप में विशेष होता है अपनी विशेषताओं को लेकर। तो बाल, बाल केंद्रित पाठ्यक्रम नहीं, हम विषय केंद्रित, विषय की तरफ जा रहे हैं, तभी तो हम विशेषताओं को, विशेष विशेषताओं को देखेंगे। कोर पाठ्यक्रम नहीं, विषय प्रधान पाठ्यक्रम, जो स्पेसिफिक पाठ्यक्रम हो। जब हम maths लेकर या, आ, बायो लेकर जब हम स्पेसिफिक क्लासेस में जाते हैं तब वहाँ दिखता है कि नहीं यार सब अलग-अलग है, बहुत थोड़ा-थोड़ा नहीं है, वहाँ स्पेसिफिकनेस आ जाती है, विशेषताएं आ जाती हैं। अनुभव केंद्रित, अनुभव से कोई मतलब नहीं है, तो यहाँ विषय पर जोर दिया है, तो विषय प्रधान पाठ्यक्रम लेना होगा जो उसकी विशिष्ट विशेषताओं को बताएगा। अगले प्रश्न की तरफ, अगला 25वां प्रश्न, गणित में प्रदर्शन, जो प्रदर्शनी लगाई जाती है, प्रदर्शन उल्लेख नहीं करता है, प्रदर्शन किस चीज़ का उल्लेख नहीं करता है? 2016 का प्रश्न है। एक महत्वपूर्ण जो प्रेजेंटेशन है, प्रेजेंटेशन हम करते हैं, करके दिखाते हैं, वो प्रदर्शन। एक महत्वपूर्ण ज्यामितीय परिणाम को प्रमेय में व्यक्त करना, बिल्कुल व्यक्त करते हैं, बनाते हैं, हम लिखते हैं। महत्वपूर्ण ज्यामितीय परिणाम को प्रमेय में व्यक्त करना, जो ज्यामितीय परिणाम हमने निकाला, जैसे हमने बार-बार पाइथागोरस को प्रूव किया तो उसे ज्यामितीय परिणाम के रूप में क्या करेंगे, हम व्यक्त करेंगे, निश्चित रूप से लिखेंगे, प्रदर्शित करेंगे हम। ये पाइथागोरस है, इसमें ऐसा ऐसा ये होता है। दिए गए आंकड़ों को आलेख द्वारा व्यक्त करना, बिल्कुल करते हैं। जो तमाम आंकड़े कलेक्ट किए जाते हैं जनगणना के, ऐसे तमाम आंकड़े, आप लोग जनगणना के आंकड़े पढ़ते हो, आ, कहीं पाई चार्ट बना के देता है, कहीं आ, जो आयत आ, वो हैं डायग्राम वो बना के देता है वो, तो ऐसे तमाम आंकड़ों को डायग्राम के फॉर्म में व्यक्त किया जा सकता है। पाई चार्ट के ही कितने टाइप हो जाते हैं, फ्रैक्शन में हो जाता है, परसेंटेज में हो जाता है, एंगल में हो जाता है। फिर चलें, संख्या श्रेणी को ज्यामितीय रूप में व्यक्त करना, उसका जो ग्राफ बनाना है, जो सीरीज़ है उसका ग्राफ बनाना, बिल्कुल सीरीज़ के ग्राफ्स बनते हैं। फिर उसके बाद दो चरों के मध्य संबंध को हम क्या करें, प्रदर्शित करें। दो चरों के मध्य संबंध को बनाकर नहीं दिखाया जाता, प्रदर्शित करके नहीं दिखाया जा सकता। वो सिर्फ क्या किया जाता है, उसे एक्सप्लेन किया जाता है किस तरह से एक दूसरे से संबंधित हैं। तो प्रदर्शन को लेकर अगर आएगा तो प्रदर्शन की व्याख्या कौन नहीं करता, दो चरों के मध्य संबंध, ये आ, प्रदर्शन की व्याख्या नहीं करेंगे। ज्यामिति में उपपत्ति प्रूफ लिखना संकेत करता है। जो प्रूफ है, उत्पत्ति है, जो उत्पत्ति वाला टॉपिक है आपका, उत्पत्ति वाले टॉपिक के लिए आप एनसीईआरटी या एमपी बोर्ड की, एमपी बोर्ड की किताब के नाइन्थ क्लास की किताब के सबसे लास्ट के दो टॉपिक खोलेंगे ना, वहां आपको मिलेगा उपपत्ति। गणित में उपपत्ति मिल जाएगा, वही पैडागॉजी है। उसके बारे में ये क्वेश्चन पूछा है 2016 में। कथन के तर्क या औचित्य को की ओर संकेत करती है, ज्यामितीय प्रश्न के वर्णन को आ, की तरफ संकेत करती है, किसी आकृति को खींचने की तरफ नहीं, ये तो कुछ भी बात कर रहा है पागलपंती की। ज्यामिति के प्रश्न के वर्णन नहीं। द्विस्तंभीय तालिका क्या बात कर रहे हैं, ये कथन के तर्क या औचित्य को ये बताती है। आ, फिर बताया जब हम प्रूफ करने जाते हैं तो सबसे पहले हम लिखते हैं स्टेटमेंट, जिसकी सत्यता की जांच की जानी है वो स्टेटमेंट होता है, और वही क्या है, उपपत्ति में परिकल्पना के तौर पर उसे लिया जाता है। सभी चीज़ें अलग हैं और वहाँ पर डेफिनेशंस भी दी गई है। तो प्रूफ में क्या लिया जाता है, ज्यामिति में उपपत्ति लिखना, जो उपपत्ति हम लिखते हैं, प्रूफ हम लिखते हैं, उसमें पहले क्या लिखा जाता है, कथन के तर्क या औचित्य को वहाँ पर लिखा जाता है। तो अपना आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अब चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27, 2011 का क्वेश्चन है। प्रेरणा जो मोटिवेशन है वो क्रियाकलाप फंक्शनिंग, समायोजन एडजस्टमेंट गणित शिक्षण के किस पक्ष से संबंधित हैं? क्रियाकलाप करना ज्ञानात्मक पक्ष से संबंधित है, क्रियात्मक पक्ष से संबंधित है, सौंदर्यात्मक नहीं, ज्ञानात्मक नहीं। जो क्रियात्मक पक्ष है या मोटिवेट करना, गणित में बच्चों को मोटिवेट किया जाता है तो वो किस तरह से किया जाता है, क्रियाकलाप करके, चाहे हम पूछकर मोटिवेट करें बच्चों को, या कुछ लिखने को देकर, या सुनाने को बोलकर हम करें, कविता वगैरह से करें, तो ये इंटरेस्ट हम जैसे भी बढ़ाएंगे वो क्या होंगी, सारी क्रियाएं होती हैं। तो किससे संबंधित होगा, प्रेरणा, क्रियात्मक या एडजस्टमेंट भी हम बच्चों को सिखा रहे हैं तो वो किसके माध्यम से है, क्रियात्मक पक्ष वो बताते हैं। नेक्स्ट, गणित शिक्षण का प्रमुख उद्देश्य है बच्चों में क्या विकसित करना, तर्कपूर्ण ढंग से सोचने की शक्ति विकसित करना, बिल्कुल ठीक है। रटना नहीं, सूत्र याद करना नहीं, सवाल हल करना नहीं।
सेकंड लास्ट क्वेश्चन, दो पूरक कोण दो अनुपात तीन, दो हज़ार सोलह का क्वेश्चन है ये। दो पूरक कोण दो अनुपात तीन के अनुपात में है, उनको ज्ञात कीजिए। कक्षा सात की एनसीईआरटी की पाठ्यपुस्तक में उपरोक्त प्रश्न को का संदर्भ दिया है। जब अनुपात आता है तब हम बोलते हैं पहला दो हिस्सा, दूसरा तीन हिस्सा, और वो भी किसका, पूरक कोण का। तो पहले हमें अनुपात समझना है, फिर पूरक कोण की कहानी लेना है, फिर उसको क्या करना है, मिलाना है। अब ये प्रॉब्लम सॉल्व करने जब हम जाएंगे तो ये क्या कौन सा तरीका हो जाएगा, ये एनालिसिस तरीका हो जाएगा। और एनालिसिस एक बहुत उच्च श्रेणी में पहुंच जाता है, निम्न श्रेणी में तो नहीं होगा, उच्च श्रेणी का विचार है, क्योंकि यह अपेक्षा करता है कि दी हुई जानकारी की व्याख्या की जाए जिसका इसका विश्लेषण किया जाए। विश्लेषण आ रहा है उच्चतर श्रेणी का है, क्योंकि यह अपेक्षा करता है कि दी हुई जानकारी के चित्र की रचना की जाए। नहीं। अब चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ। लास्ट क्वेश्चन बोल रहा है हमसे, एक छात्र 320 कहने पर इसे 300 और 20 लिख देता है, तो वो क्या नहीं समझता है? स्थानीय मान की समझ नहीं, उसे जोड़ की, जोड़ने का प्रश्न है ही नहीं, घटाव का है ही नहीं, गुणा का है ही नहीं, सिर्फ किसका है, संख्या लिखने का। जब संख्या लिखते हैं तो स्थानीय और जातीय मान की समझ हमें होनी चाहिए। अगर इनकी समझ नहीं होगी तो इसी तरह की गलतियां देखने को मिलेंगी। तो यहाँ अपना आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर इसमें वो इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, वो लिख दिया तीस हजार बीस। तीन सौ मतलब सौवें स्थान पर क्या आएगा, तीन, और फिर उसके बाद बोल रहा है बीस, मतलब दहाई पर क्या आएगा, बीस किससे बना है, दो से। तो ये था हमारा आज का सेशन, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन कल। तो आज संडे में एक ही सेशन रहेगा, हम कोशिश करेंगे अब नंबर ऑफ सेशंस आपको संडे से आ, मिलने लग जाएंगे। सैटरडे में एक ही सेशन मिलेगा आपको, संडे से और सेशंस मिलने लग जाएंगे। तो आपकी जो भी फरमाइश हो वो आप वीडियो में नीचे कमेंट में डाल सकते हैं और आप देखेंगे हम उन चीज़ों को शामिल कर रहे हैं। और ये आपका टाइम है, अभी आप लोगों को पढ़ना है और हमें पढ़ाना है, तो एक दूसरे का जो कॉम्बिनेशन है वो कंप्लीट करते हैं। आप कमेंट बॉक्स में डालें, हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे। तो फिलहाल इस सेशन में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, जुड़े रहें, राम राम सभी को, thank you.